टैक्स के प्रकार। 1. प्रत्यक्ष कर, आयकर, संपत्ति कर, उपहार कर। 2. अप्रत्यक्ष कर, बिक्री कर, तट कर, उत्पाद कर और सीमा शुल्क। 3. केंद्र सरकार द्वारा लगाए जाने वाले कर, आयकर, निगम कर, संपत्ति पर कर, उत्तराधिकार कर, धन कर, उपहार कर, सीमा शुल्क, कृषि धन पर कर। और 4. राज्य सरकार द्वारा लगाए जाने वाले कर, भू राजस्व कर, कृषि आयकर, कृषि जोत कर, बिक्री कर, राज्य उत्पादन शुल्क, मनोरंजन कर, स्टैंप शुल्क, पथ कर, मोटर वाहन कर, व्यावसायिक कर। सर्विस टैक्स की उगाही का उत्तरदायित्व आय कर विभाग पर है। भारत में प्रतिभूति मुद्रण एवं सिक्कों का उत्पादन। 1. India security press, Nashik, Maharashtra. Nashik road स्थित भारत प्रतिभूति मुद्रणालय में डाक संबंधी लेखन सामग्री, डाक एवं डाक भिन्न टिकटों, अदालती एवं गैर अदालती स्टैंपों, बैंकों के चेकों, बॉन्डों, राष्ट्रीय बचत पत्रों, पोस्टल ऑर्डर, पासपोर्ट, इंदिरा विकास पत्रों, किसान विकास पत्रों आदि के अलावा राज्य सरकारों, सरकारी क्षेत्र के उपक्रमों, वित्तीय निगमों आदि के प्रतिभूति पत्रों की छपाई की जाती है। 2. Security printing press, Hyderabad. Security printing press Hyderabad की स्थापना दक्षिण राज्यों की डाक लेखन सामग्री की मांगों को पूरा करने और पूरे देश के केंद्रीय उत्पाद शुल्क स्टैंप की मांग को पूरा करने के लिए 1982 में की गई थी, ताकि भारत प्रतिभूति मुद्रणालय नासिक रोड के उत्पादन की अनुपूर्ति की जा सके। 3. Currency note press, Nashik, Maharashtra. Nashik road स्थित करेंसी नोट प्रेस 10, 50, 100, 500 और 1000 रुपए के बैंक नोट छापती है और उनकी पूर्ति करती है। 4. Bank note press, Dewas, Madhya Pradesh. Dewas स्थित बैंक नोट प्रेस 20 रुपए, 50 रुपए, 100 रुपए के और उच्च मूल्य वर्ग के नोट छापती है। बैंक नोट प्रेस का स्याही का कारखाना प्रतिभूति पत्रों की स्याही का निर्माण भी करता है। 5. शाहबनी, पश्चिम बंगाल तथा मैसूर, कर्नाटक के भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण लिमिटेड। 2 नए एवं अत्याधुनिक currency note press Mysore, Karnataka तथा सालबोनी, पश्चिम बंगाल में स्थापित किए गए हैं। यहाँ RBI के नियंत्रण में करेंसी नोट छापे जाते हैं। 6. Security paper mill, Hoshangabad, Madhya Pradesh. Bank और करेंसी नोट कागज तथा नॉन ज्यूडिशियल स्टैम्प पेपर की छपाई में प्रयोग होने वाले कागज का उत्पादन करने के लिए सिक्योरिटी पेपर मिल होशंगाबाद में 1967-68 में चालू की गई थी।
टकसाल मिंट्स। सिक्कों का उत्पादन करने तथा सोने और चांदी की परख करने एवं तमगों का उत्पादन करने के लिए भारत सरकार की 4 टकसालें मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद तथा नोएडा में स्थित हैं। मुंबई, हैदराबाद और कोलकाता की टकसालें काफी समय पहले क्रमशः 1830, 1903 और 1950 में स्थापित की गई थीं, जबकि नोएडा की टकसाल 1989 में स्थापित की गई थी। मुंबई तथा कोलकाता की टकसालों में सिक्कों के अलावा विभिन्न प्रकार के पदकों यानी मेडल्स का भी उत्पादन किया जाता है। कृषि। कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था का मेरुदंड है तथा जनसंख्या का 58% भाग आजीविका के लिए कृषि पर निर्भर है। 2005-06 ईस्वी में कृषि का राष्ट्रीय आय में हिस्सा लगभग 19.7%, जबकि 1950-51 में यह हिस्सा 59% था। कुल निर्यात में कृषि का हिस्सा 2000 से 2001 ईस्वी में 13.4% रहा, जबकि आरंभ में इसकी हिस्सेदारी 70% तक थी। औद्योगिक क्षेत्र के लिए कृषि का महत्व न सिर्फ कच्चे माल की आपूर्ति तक सीमित है, बल्कि ये औद्योगिक क्षेत्र में लगे लोगों के लिए खाद्यान्न तथा औद्योगिक उत्पाद हेतु बाजार भी प्रस्तुत करता है। जनवरी 2004 में राष्ट्रीय किसान आयोग गठन किया गया, जिसके प्रथम अध्यक्ष सोमपाल थे। कृषि आदान और उत्पादन। भारतीय कृषि अब भी मानसून पर ही निर्भर करती है। 1990-91 ईस्वी में फसलों के अधीन कुल क्षेत्रफल के 33.3% क्षेत्रफल पर सिंचाई की सुविधा उपलब्ध थी। भारत में कृषि उत्पादन को दो भागों में बांटा जा सकता है, खाद्यान्न और अखाद्यान्न। इसमें खाद्यान्नों का हिस्सा लगभग 2/3 और अखाद्यान्नों का हिस्सा लगभग 1/3 है। भारत में प्रमुख फसलों के उत्पादन में तुलनात्मक वृद्धि को सारणी रूप में बताया जा रहा है। फसल चावल 1960-61 में 34.6 मिलियन टन, 2000 से 2001 ईस्वी में 84.9 मिलियन टन, वृद्धि 145%। फसल गेहूं 1960-61 में 11 मिलियन टन, 2000 से 2001 ईस्वी में 68.7 मिलियन टन, वृद्धि 524%। फसल ज्वार 1960-61 में 9.8 मिलियन टन, 2000 से 2001 ईस्वी में 7.7 मिलियन टन, वृद्धि -27%।
फसल मक्का 1960-61 ईस्वी में 4.1 मिलियन टन, 2000 से 2001 ईस्वी में 12.1 मिलियन टन, वृद्धि 195%। फसल बाजरा 1960-61 में 3.3 मिलियन टन, 2000 से 2001 ईस्वी में 7.1 मिलियन टन, वृद्धि 115%। फसल चना 1960 से 61 ईस्वी में 6.3 मिलियन टन, 2000 से 2001 ईस्वी में 3.5 मिलियन टन, वृद्धि -180%। फसल तिलहन 1960-61 में 7.0 मिलियन टन, 2000 से 2001 ईस्वी में 18.4 मिलियन टन, वृद्धि 162%। फसल गन्ना 1960-61 में 110 मिलियन टन, 2000 से 2001 ईस्वी में 299.2 मिलियन टन, वृद्धि 172%। फसल कपास 1960-61 में 5.6 मिलियन टन, 2000 से 2001 ईस्वी में 9.7 मिलियन टन और वृद्धि 73%। फसल चाय 1960-61 में 0.3 मिलियन टन, 2000 से 2001 ईस्वी में 0.8 मिलियन टन, वृद्धि 166%। और फसल आलू 1960-61 में 2.7 मिलियन टन, 2000 से 2001 में 22.1 मिलियन टन और वृद्धि 718%। सारणी समाप्त। राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना अक्टूबर 1999 ईस्वी से लागू की गई। 28 जुलाई 2000 ईस्वी को केंद्र सरकार ने वर्ष 2005 ईस्वी तक कृषि की वृद्धि दर 4% से अधिक करने का लक्ष्य राष्ट्रीय कृषि नीति के अधीन रखा है। भूमि सुधार के अंतर्गत मुख्यतः 3 प्रकार के कदम उठाए गए हैं। 1. मध्यस्थों का उन्मूलन, 2. काश्तकारी सुधार और 3. कृषि का पुनर्गठन। पहली पंचवर्षीय योजना की समाप्ति तक देश में मध्यस्थों का उन्मूलन छोटे छोटे क्षेत्रों को छोड़कर किया जा चुका था। काश्तकारी सुधार के अंतर्गत मुख्यतः 3 प्रकार के उपाय किए गए। 1. लगान का नियमन, 2. काश्त अधिकार की सुरक्षा तथा 3. काश्तकारों को भूमि का मालिकाना अधिकार। कृषि के पुनर्गठन के अंतर्गत मुख्यतः 2 प्रकार के उपाय, 1. जोतों की सीमाबंदी तथा 2. जोतों की चकबंदी किए गए हैं। जोतों की सीमाबंदी जोत का वो महत्तम क्षेत्रफल है जो राज्यों के कानून द्वारा निर्धारित किया जाता है और जिससे अधिक जोत का होना अवैध माना जाता है।
जोतों की चकबंदी विभाजित तथा खंडित जोतों को इकट्ठा करना है। भारत में सर्वाधिक जोतों की संख्या सीमांत प्रकार का है। 1 हेक्टेयर से कम क्षेत्रफल वाली जोत सीमांत जोत, 1 से 4 हेक्टेयर वाली जोत लघु जोत तथा 4 हेक्टेयर को बड़े क्षेत्रफल वाली जोत बृहत जोत कही जाती है। भारत में सबसे पहले 1920 ईस्वी में बड़ौदा में चकबंदी लागू की गई। भारत में 2000 से 2001 ईस्वी में सिंचाई संभाव्य 9.47 करोड़ हेक्टेयर था, जो भारत की कुल सिंचाई संभाव्य 13.98 करोड़ हेक्टेयर का 68% है। हरित क्रांति का प्रारंभ तीसरी पंचवर्षीय योजना से माना जाता है। हरित क्रांति का सर्वाधिक सकारात्मक प्रभाव गेहूं पर पड़ा है, जिसकी पैदावार में 500% की वृद्धि हुई। कृषि वित्त के गैर संस्थागत स्रोतों में महाजन तथा साहूकार, संबंधी या रिश्तेदार, व्यापारी, जमींदार और आढ़तिये प्रमुख हैं। कृषि वित्त के संस्थागत स्रोतों में सहकारी समितियां और सहकारी बैंक, व्यापारिक बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, सरकार आदि प्रमुख हैं। सहकारी साख संगठन का प्रारंभ सर्वप्रथम 1904 ईस्वी में हुआ था। प्राथमिक सहकारी समिति अल्पकालीन ऋण उपलब्ध कराती है। राज्य सहकारी कृषि और ग्रामीण विकास बैंक दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराती है। भूमि विकास बैंक मूलतः दीर्घकालीन साख उपलब्ध कराती है। भूमि विकास बैंक का आरंभ भूमि बंधक बैंक के रूप में 1919 ईस्वी में हुआ था। नाबार्ड NABARD अर्थात कृषि और ग्रामीण विकास का राष्ट्रीय बैंक ग्रामीण साख की शीर्ष संस्था है, जिसकी स्थापना 19 जुलाई 1982 ईस्वी को भारतीय रिजर्व बैंक के कृषि साख विभाग और कृषि के पुनर्वित्त और विकास निगम के विलय द्वारा की गई। नाबार्ड की अधिकृत अंश पूंजी 500 करोड़ रुपए थी, परंतु फरवरी 1, 2001 ईस्वी से एक संशोधन के पश्चात इसकी अधिकृत पूंजी बढ़ाकर 5000 करोड़ रुपए कर दी गई है। उद्योग। आजादी के तुरंत बाद भारत में औद्योगिक नीति संबंधी प्रस्ताव सन 1948 ईस्वी में पारित किया गया। सन 1948 ईस्वी की औद्योगिक नीति में सार्वजनिक तथा निजी क्षेत्र दोनों के ही महत्व को स्वीकार किया गया, परंतु मूल उद्योगों के विकास का दायित्व सार्वजनिक क्षेत्र को सौंपा गया। भारत में औद्योगिक नीति पुनः सन 1956 ईस्वी में लाई गई, जिसमें सार्वजनिक क्षेत्र का विस्तार, सहकारी क्षेत्र का विकास तथा निजी एकाधिकारों पर नियंत्रण जैसे उद्देश्य शामिल किए गए। सन 1948 ईस्वी की औद्योगिक नीति में उद्योगों की 4 श्रेणियां बनाई गईं, जबकि सन 1956 ईस्वी की नीति में इसे घटाकर 3 कर दिया गया।
सन 1973 ईस्वी में दत्त समिति की सिफारिशों के आधार पर संयुक्त क्षेत्र का गठन किया गया। सन 1980 ईस्वी की औद्योगिक नीति आर्थिक संघवाद की धारणा से प्रेरित थी तथा इसमें कृषि पर आधारित उद्योगों को रियायतें देने की नीति अपनाई गई। नई औद्योगिक नीति की घोषणा 24 जुलाई 1991 ईस्वी को की गई, जिसमें व्यापक स्तर पर उदारवादी कदमों की घोषणा की गई। सार्वजनिक उद्यम वैसे उद्यम हैं जिनका संचालन एवं नियंत्रण सरकार द्वारा होता है। सार्वजनिक क्षेत्र की निम्न लाभप्रदता के कारण 1991 ईस्वी की नई औद्योगिक नीति में व्यापक परिवर्तन किए गए। नई औद्योगिक नीति में निजीकरण एवं उदारीकरण प्रमुख हैं। 1997-98 ईस्वी के केंद्रीय बजट में अच्छा प्रदर्शन करने वाले 9 सार्वजनिक उपक्रमों को चुनकर नवरत्न की संज्ञा दी गई और इन्हें स्वायत्तता प्रदान की गई। ये नवरत्न हैं SAIL SAIL, Steel Authority of India Limited, IOC Indian Oil Corporation, BPCL Bharat Petroleum Corporation Limited, HPCL Hindustan Petroleum Corporation Limited, BHEL Bharat Heavy Electricals Limited, NTPC National Thermal Power Corporation, IPCL Indian Petrochemical Corporation Limited, VSNL Videsh Sanchar Nigam Limited, ONGC Oil and Natural Gas Corporation. बाद में दो अन्य उपक्रमों को भी इस सूची में शामिल किया गया। ये हैं GAIL भारतीय गैस प्राधिकरण लिमिटेड और MTNL Mahanagar telephone Nigam limited. Bharat में लघु और कुटीर उद्योग का कुल औद्योगिक निर्यात में भागीदारी 35% है। भारत में 1997-98 ईस्वी में लघु और कुटीर उद्योग द्वारा लगभग 1.8 करोड़ लोगों को प्रतिवर्ष रोजगार के अवसर उपलब्ध कराए गए। लघु और कुटीर उद्योगों पर विशेष ध्यान सन 1977 ईस्वी की औद्योगिक नीति में दिया गया। जिला उद्योग केंद्रों की स्थापना सन 1977 ईस्वी में की गई थी। इस समय देश में 422 जिला उद्योग केंद्र हैं। लघु उद्योग को वित्त प्रदान करने के उद्देश्य से सन 1990 ईस्वी में SIDBI अर्थात भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक की स्थापना की गई। आबिद हुसैन समिति लघु उद्योगों में सुधार से संबद्ध है। लघु उद्योग वैसे उद्योग हैं जिसमें अधिक से अधिक 1 करोड़ रुपए का निवेश हुआ है। कुटीर उद्योग की अधिकतम निवेश सीमा 25 लाख रुपए है। भारतीय औद्योगिक वित्त निगम IFCI की स्थापना संविधान के विशेष अधिनियम द्वारा 1 जुलाई 1948 ईस्वी को की गई। IFCI का उद्देश्य निजी तथा सहकारी क्षेत्र के उद्यमों को दीर्घकालीन और मध्यकालीन साख उपलब्ध कराना है।
ICICI अर्थात भारतीय औद्योगिक साख एवं निवेश निगम लिमिटेड की स्थापना सन 1955 ईस्वी में भारतीय कंपनी अधिनियम के अंतर्गत की गई। ICICI का कार्य निजी क्षेत्र में स्थापित होने वाले उद्यमों की स्थापना, विकास तथा आधुनिकीकरण में सहायता करना है। औद्योगिक वित्त के क्षेत्र में भारतीय औद्योगिक विकास बैंक का स्थान सबसे ऊंचा है। भारतीय औद्योगिक विकास बैंक की स्थापना 1 फरवरी 1964 ईस्वी को की गई। इसने अपना कार्य 1 जुलाई 1966 से शुरू किया। IRBI अर्थात भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण बैंक की स्थापना अस्वस्थ औद्योगिक इकाइयों के पुनर्निर्माण के उद्देश्य से 1971 ईस्वी में की गई। भारतीय यूनिट ट्रस्ट 1 जुलाई 1964 ईस्वी को संसदीय अधिनियम से स्थापित किया गया। भारतीय यूनिट ट्रस्ट UTI लोगों की छोटी छोटी बचतों को यूनिटों की बिक्री के माध्यम से एकत्रित करता है तथा उनका प्रतिभूतियों में निवेश करता है। भारतीय जीवन बीमा निगम का मुख्यालय मुंबई में है। इस समय इसके साथ जोनल कार्यालय तथा 100 क्षेत्रीय कार्यालय हैं। इसकी स्थापना सन 1956 ईस्वी में की गई थी। भारतीय साधारण बीमा निगम GIC की स्थापना सन 1972 ईस्वी में की गई थी। 17 मार्च 1997 ईस्वी को सरकार ने कंपनी अधिनियम सन 1956 ईस्वी के अधीन भारतीय औद्योगिक निवेश बैंक लिमिटेड की स्थापना की। वर्तमान में इसकी अधिकृत पूंजी 1000 करोड़ रुपए तथा मुख्यालय कोलकाता में है। व्यापार। स्वतंत्रता पूर्व भारत के विदेशी व्यापार उपनिवेशवाद के सिद्धांतों से संचालित होते थे, परंतु स्वतंत्रता के बाद इसकी दशा और दिशा में व्यापक परिवर्तन आए। स्वतंत्रता के बाद विदेशी व्यापार की अंतर्मुखी नीतियों को अपनाया गया और आयात प्रतिस्थापन की नीति इसका आधार बनी। व्यापार उदारीकरण का प्रयास 80 के दशक से आरंभ हुआ तथा 90 के दशक 1991 ईस्वी के बाद उदारीकरण और विश्व व्यापीकरण की व्यापक नीति बनी। आरंभिक वर्षों में भारत के निर्यात व्यापार में जूट, चाय, सूती वस्त्र तथा कृषि और उससे संबद्ध वस्तुओं की प्रधानता थी तथा आयात में विनिर्मित वस्तुओं का अधिक महत्व था। धीरे धीरे भारत के निर्यात में विनिर्मित वस्तुओं का महत्व बढ़ता रहा है तथा प्राथमिक वस्तुओं का महत्व कम होता जा रहा है। पेट्रोलियम उत्पादों तथा लुब्रिकेंट का आयात व्यय कुल आयात व्यय का 29.9%, कोष्ठक में 2002-2003 ईस्वी, कोष्ठक समाप्त है। प्रथम स्थान। रत्न और आभूषणों का कुल आयात व्यय में हिस्सेदारी 10.4% सन 2002-2003 ईस्वी है। दूसरा स्थान।
भारत से निर्यात होने वाले वस्तुओं में सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्थान रत्न एवं जेवरात वस्तुओं का है, जिसका 2002-2003 ईस्वी में योगदान 17.3% रहा। इंजीनियरिंग वस्तुओं का निर्यात में भागीदारी 2002-2003 ईस्वी में 16% रही। पिछले कुछ वर्षों में भारत के कुल निर्यात में इसका स्थान दूसरा या तीसरा रहा है। व्यापार की दिशा। भारत के आयात और निर्यात दोनों में आर्थिक सहयोग विकास संगठन OECD देशों के साथ सर्वाधिक भागीदारी रही है। OECD में शामिल देश यूरोपीय संघ के देश, अमेरिका तथा जापान हैं। देश विदेश की दृष्टि से इसका सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार अमेरिका है। अमेरिका की हिस्सेदारी भारत के साथ आयात के संदर्भ में 6.1% तथा निर्यात के संदर्भ में 19.4% 2001-2002 ईस्वी रही है। व्यापारिक संगठन IMF अर्थात अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना 27 दिसंबर 1945 ईस्वी में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के निर्णय के आधार पर की गई। इसका कार्य 1 मार्च 1947 ईस्वी से शुरू हुआ। इसमें सन 2002 ईस्वी में कुल 183 राष्ट्र सदस्य थे। IMF का कार्य सदस्य राष्ट्रों के मध्य वित्तीय और आर्थिक सहयोग को बढ़ावा देना तथा विश्व व्यापार का संतुलित विस्तार करना है। IBRD अर्थात पुनर्निर्माण एवं विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय बैंक की स्थापना सन 1945 ईस्वी में हुई। IBRD को ही अन्य संस्थाओं के साथ मिलाकर विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक के नाम से पुकारा जाता है। इन संस्थाओं में अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ तथा बहुपक्षीय विनियोग गारंटी अभिकरण है। इसका उद्देश्य विश्व युद्ध से जर्जर हुई अर्थव्यवस्था का प्रारंभिक पुनर्निर्माण तथा अल्पविकसित देशों के विकास में योगदान देना है। इस समय ये सदस्य देशों में पूंजी निवेश में सहायता तथा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के दीर्घकालीन संतुलित विकास को प्रोत्साहित करने में लगा है। GATT अर्थात प्रशुल्क और व्यापार पर सामान्य समझौता 30 अक्टूबर 1947 ईस्वी को हुआ तथा 1 जनवरी 1948 ईस्वी से लागू हुआ। GATT के मूल सिद्धांत थे समान प्रशुल्क की नीति, परिमाणात्मक प्रतिबंधों को हटाना तथा व्यापारिक वाद विवाद का लोकतांत्रिक तरीके से निपटारा करना। 12 दिसंबर 1995 ईस्वी को GATT का अस्तित्व समाप्त कर दिया गया तथा 1 जनवरी 1995 ईस्वी को इसका स्थान WTO अर्थात विश्व व्यापार संगठन ने ले लिया। WTO का मुख्यालय जिनेवा में है तथा सन 2003 ईस्वी में इसके सदस्य देशों की संख्या 146 थी। भारत भी इसका सदस्य है।
महत्वपूर्ण आर्थिक शब्दावली। 1. सकल घरेलू उत्पाद, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट GDP। एक देश की सीमा के अंदर किसी भी दी हुई समयावधि, प्रायः एक वर्ष में उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुओं तथा सेवाओं का कुल बाजार या मौद्रिक मूल्य उस देश का सकल घरेलू उत्पाद कहलाता है। 2. सकल राष्ट्रीय उत्पाद, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट GNP। इसका प्रयोग भी राष्ट्रीय आय लेखांकन में किया जाता है। सकल घरेलू उत्पाद में से यदि वो आय घटा दी जाए जो सृजित तो देश में ही हुई है किंतु विदेशों को प्राप्य है तथा देश को प्राप्त होने वाली किंतु विदेशों में अर्जित आय जोड़ दी जाए तो सकल राष्ट्रीय उत्पाद प्राप्त होता है। 3. शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद, नेट नेशनल प्रोडक्ट NNP। सकल राष्ट्रीय उत्पाद में से मूल्यह्रास की राशि घटा देने के उपरांत शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद ज्ञात किया जाता है। 4. राष्ट्रीय आय। ये किसी अवधि विशेष में देश की सीमा के अंदर उत्पन्न समस्त वस्तुओं तथा सेवाओं का मौद्रिक मूल्य की वो मात्रा है जो दो बार गिने बिना मापी जाती है। साधारण कीमत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद को राष्ट्रीय आय कहा जाता है। इसे इस सूत्र द्वारा परिकलित कर सकते हैं। राष्ट्रीय आय बराबर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद साधन लागत पर NNP factor cost बराबर बाजार मूल्य पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद माइनस अप्रत्यक्ष कर प्लस सब्सिडी बराबर बाजार मूल्य पर सकल घरेलू उत्पाद अर्थात GDP plus शुद्ध विदेशी आय माइनस मूल्य ह्रास माइनस अप्रत्यक्ष कर प्लस सब्सिडी। बाजार मूल्य पर सकल घरेलू उत्पाद अर्थात GDP plus विदेशी आय माइनस मूल्य ह्रास एक ब्रैकेट के अंदर है। 5. गरीबी सामान्यतः न्यूनतम सामाजिक जीवन स्तर से नीचे की दशा है। योजना आयोग के द्वारा गठित task force on minimum needs and effective consumption demand report के अनुसार ग्रामीण क्षेत्र में 2400 कैलोरी तथा शहरी क्षेत्र में 2100 कैलोरी का उपयोग प्रति व्यक्ति से कम का उपभोग स्तर की स्थिति गरीबी कही जाएगी। 6. मिश्रित अर्थव्यवस्था। ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें निजी तथा सरकारी दोनों क्षेत्रों का सह अस्तित्व हो। 7. बूम। अर्थव्यवस्था में बूम की स्थिति उस समय कही जाती है जब आर्थिक क्रियाओं का तेजी से विस्तार होता है। ये मंदी अथवा रिसेशन की विपरीत स्थिति है। मांग में वृद्धि के परिणाम स्वरूप किसी उद्योग विशेष में भी बूम की स्थिति उत्पन्न हो सकती है।
8. बजट। किसी संस्था या सरकार के एक वर्ष के अनुमानित आय व्यय का लेखा जोखा बजट कहलाता है। सरकार का बजट अब केवल आय व्यय का विवरण मात्र ही नहीं होता, अपितु ये सरकार के क्रियाकलापों एवं नीतियों का वितरण भी है। ये आधुनिक काल में सामाजिक आर्थिक परिवर्तन का साधन भी बन गया है। 9. Buffer stock. आपात स्थिति में किसी वस्तु की कमी को पूरा करने के लिए वस्तु का स्टॉक तैयार करना बफर स्टॉक कहलाता है। 10. तेजड़िया और मंदड़िया, बुल्स एंड बियर्स। ये स्टॉक एक्सचेंज के शब्द हैं। जो व्यक्ति स्टॉक की कीमतें बढ़ाना चाहता है तेजड़िया कहलाता है। जो व्यक्ति स्टॉक की कीमतें गिरने की आशा करके किसी वस्तु को भविष्य में देने का वायदा करके बेचता है वो मंदड़िया कहलाता है। 11. क्रेता बाजार, बायर्स मार्केट। जब किसी वस्तु की मांग कम तथा पूर्ति अधिक होती है, जो विक्रेता की तुलना में क्रेता बेहतर स्थिति में होता है, ऐसे बाजार को क्रेता बाजार कहते हैं। 12. Bridge loan. कंपनियां प्रायः अपनी पूंजी का विस्तार करने के लिए नए शेयर तथा डिबेंचर्स जारी करती रहती है। कंपनी को शेयर जारी करके पूंजी जुटाने में 3 माह से भी अधिक समय लगता है। इस समयावधि में अपना काम जारी रखने के लिए कंपनियां बैंकों से अंतरिम अवधि के लिए ऋण प्राप्त कर लेती हैं। इस प्रकार के ऋणों को ब्रिज लोन कहते हैं। 13. Floating of currency. किसी मुद्रा के विनिमय दर को स्वतंत्र छोड़ देना ताकि मांग और पूर्ति की दशाओं के आधार पर वो अपना नया मूल्य स्वयं तय कर सके। 14. अवमूल्यन, डिवैल्यूएशन। यदि किसी मुद्रा का विनिमय मूल्य अन्य मुद्राओं की तुलना में जानबूझकर कम कर दिया जाता है तो इसे उस मुद्रा का अवमूल्यन कहते हैं। ये अवमूल्यन परिस्थितियों के अनुसार सरकार स्वयं करती है। 15. विमुद्रीकरण, डिमोनेटाइजेशन। जब काला धन बढ़ जाता है और अर्थव्यवस्था के लिए खतरा बन जाता है तो इसे दूर करने के लिए विमुद्रीकरण की विधि अपनाई जाती है। इसके अंतर्गत सरकार पुरानी मुद्रा को समाप्त कर देती है और नई मुद्रा चालू कर देती है। जिनके पास काला धन होता है वो उसके बदले में नई मुद्रा लेने का साहस नहीं जुटा पाते हैं और काला धन स्वयं ही नष्ट हो जाता है। 16. मुद्रा संकुचन, डिफ्लेशन। जब बाजार में मुद्रा की कमी के कारण कीमतें गिर जाती हैं, उत्पादन में व्यापार गिर जाता है और बेरोजगारी बढ़ती है, वो अवस्था मुद्रा संकुचन कहलाती है।
17. हीनार्थ प्रबंधन, डेफिसिट फाइनेंसिंग। जब सरकार का बजट घाटे का होता है, अर्थात आय कम और व्यय अधिक होता है, और व्यय के इस आधिक्य को केंद्रीय बैंक से ऋण लेकर अथवा अतिरिक्त पत्र मुद्रा निर्गमित कर पूरा किया जाता है, तो ये व्यवस्था घाटे की वित्त व्यवस्था अथवा हीनार्थ प्रबंधन कहलाती है। सीमित मात्रा में ही इसे उचित माना जाता है। हीनार्थ प्रबंधन को स्थायी नीति बना लेने के परिणाम अच्छे नहीं होते। 18. Estate duty. किसी व्यक्ति की मृत्यु के पश्चात उसकी संपत्ति के हस्तांतरण के समय जो कर उस संपत्ति पर लगाया जाता है उसे एस्टेट ड्यूटी कहते हैं। 19. स्वर्णमान, गोल्ड स्टैंडर्ड। जब किसी देश की प्रधान मुद्रा स्वर्ण में परिवर्तनशील होती है अथवा मुद्रा का मूल्य सोने में मापा जाता है तो इसे मौद्रिक व्यवस्था को स्वर्णमान कहते हैं। अब किसी देश में स्वर्णमान नहीं है। 20. मुद्रास्फीति, इन्फ्लेशन। मुद्रा प्रसार या मुद्रास्फीति वो अवस्था है जिससे मुद्रा का मूल्य गिर जाता है और कीमतें बढ़ जाती हैं। आर्थिक दृष्टि से सीमित एवं नियंत्रित मुद्रास्फीति अल्पविकसित अर्थव्यवस्था हेतु लाभदायक होती है, क्योंकि इससे उत्पादन में वृद्धि को प्रोत्साहन मिलता है, किंतु एक सीमा से अधिक मुद्रास्फीति हानिकारक है। मुद्रास्फीति को अस्थायी तौर पर नियंत्रित करने के लिए मुद्रा आपूर्ति कमी का प्रयोग किया जा सकता है। 21. रिसेशन। रिसेशन से तात्पर्य मंदी की अवस्था से है। जब वस्तुओं की पूर्ति की तुलना में मांग कम हो तो रिसेशन की स्थिति उत्पन्न होती है। ऐसी स्थिति में धनाभाव के कारण लोगों की क्रय शक्ति कम होती है और उत्पादित वस्तुएं अनबिकी रह जाती हैं। इससे उद्योग को बंद करने की प्रक्रिया प्रारंभ होती है। बेरोजगारी बढ़ जाती है। 1930 के दशक में विश्वव्यापी रिसेशन की स्थिति उत्पन्न हुई थी। विश्व के सभी देशों पर उसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ा था। 22. Primary gold. 24 carat के शुद्ध सोने को प्राइमरी गोल्ड कहते हैं। 23. स्टैगफ्लेशन। यह अर्थव्यवस्था की ऐसी स्थिति है जिसमें मुद्रास्फीति के साथ साथ मंदी की स्थिति होती है। 24. टैरिफ। किसी देश द्वारा आयातों पर लगाए गए कर को ही प्रायः टैरिफ कहा जाता है। 25. मुद्रा अपस्फीति अथवा विस्फीति, डिसइन्फ्लेशन। मुद्रास्फीति पर नियंत्रण लाने हेतु जो प्रयास किए जाते हैं, जैसे साख नियंत्रण आदि, उनके परिणाम स्वरूप मुद्रास्फीति की दर घटने लगती है, कीमतों में गिरावट आती है तथा रोजगार पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। यह स्थिति मुद्रा अपस्फीति अथवा विस्फीति की स्थिति कहलाती है। इस स्थिति में यद्यपि मूल्य स्तर गिरता है तथापि यह सामान्य मूल्य स्तर से ऊपर ही रहता है।
महत्वपूर्ण समितियां। 1. स्वामीनाथन समिति, जनसंख्या नीति। 2. दांतवाला समिति, बेरोजगारी के अनुमान। 3. सरकारिया समिति, केंद्र राज्य संबंध। 4. महालनोबिस समिति, राष्ट्रीय आय। 5. राजा चेलैया समिति, कर सुधार। 6. खुसरो समिति, कृषि साख। 7. भूरेलाल समिति, मोटर वाहन करों में वृद्धि। 8. सच्चर समिति, मुस्लिमों की सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक स्थिति का अध्ययन। 9. जानकी रामन समिति, प्रतिभूति घोटाला। 10. रेखी समिति, अप्रत्यक्ष कर। 11. गोस्वामी समिति, औद्योगिक रुग्णता। 12. रंगराजन समिति, भुगतान संतुलन। 13. मल्होत्रा समिति, बीमा क्षेत्र में सुधार। 14. गोईपोरिया समिति, बैंक सेवा सुधार। 15. नरसिम्हन समिति, वित्तीय बैंकिंग सुधार। और 16. भंडारी समिति, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की पुनर्संरचना। विविध तथ्य। विश्व बैंक की हाल की रिपोर्ट के अनुसार क्रय शक्ति के आधार पर भारत की अर्थव्यवस्था विश्व की चौथी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। सब्जी के उत्पादन में भारत विश्व का चीन के पश्चात दूसरा बड़ा उत्पादक देश है। भारत का दूध उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान है। चाय के उत्पादन में भारत का विश्व में प्रथम स्थान है। भारत में सर्वाधिक दूध उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश है। भारत तंबाकू उत्पादन करने वाला विश्व का तीसरा बड़ा राष्ट्र है। सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता दोनों चीन है। वे चार उद्योग जिन्हें सार्वजनिक क्षेत्र के लिए आरक्षित रखा गया है वे हैं हथियार, गोला बारूद, परमाणु ऊर्जा, रेल परिवहन तथा परमाणु ऊर्जा की अनुसूची में निर्दिष्ट खनिज। दाल के उत्पादन में भारत का विश्व में पहला स्थान है। राज्यों में प्रथम मध्य प्रदेश। अमेरिका के साथ भारत का व्यापार अधिकांशतः भारत के पक्ष में होता है। 1944 ईस्वी में मुंबई के 8 उद्योगपतियों द्वारा प्रस्तुत योजना बॉम्बे योजना कहलाती है। 1950 ईस्वी में जयप्रकाश नारायण द्वारा सर्वोदय योजना प्रस्तुत की गई। चलैया समिति कर टैक्स बंटवारे से संबंधित है। केंद्र को सर्वाधिक निवल राजस्व की प्राप्ति सीमा शुल्कों से होती है। भारत में पहला जल विद्युत शक्ति गृह सन 1897 ईस्वी में दार्जिलिंग में प्रारंभ हुआ। भारत में मनी ऑर्डर प्रणाली की शुरुआत सर्वप्रथम सन 1880 ईस्वी में हुई। भारत में पहला डाक टिकट सन 1852 ईस्वी में प्रारंभ हुआ। बिल गेट्स विश्व के सर्वाधिक धनी व्यक्ति हैं।
कृषि को उद्योग का दर्जा देने वाला प्रथम राज्य 1997 ईस्वी में महाराष्ट्र है। विश्व बैंक के अनुसार भारत में प्रति व्यक्ति संपत्ति $25,000 है। पटसन का सबसे बड़ा उत्पादक देश भारत है। Big push theory R Rodin ने दिया है। उपभोक्ता की बचत का सिद्धांत अल्फ्रेड मार्शल ने दिया है। केंद्रीय एगमार्क प्रयोगशाला नागपुर में है। देश का प्रथम सूती वस्त्र उद्योग सन 1818 ईस्वी में कलकत्ता में तथा दूसरा कोवस जी नाना भाई द्वारा सन 1853 ईस्वी में बंबई में स्थापित किया गया। सिंदरी उर्वरक कारखाना, चितरंजन का इंजन बनाने का कारखाना, भारतीय टेलीफोन उद्योग, integral coach factory, penicillin factory. भारतीय टेलीफोन उद्योग की स्थापना प्रथम पंचवर्षीय योजना के दौरान हुई। विश्व में सर्वाधिक सहकारी संस्थाएं भारत में हैं। भारत में असंगठित क्षेत्र संगठित क्षेत्र के बजाय अधिक रोजगार का सृजन कर रहे हैं। भारत में कुल तिलहन उत्पादन में मूंगफली का हिस्सा सर्वाधिक है। भारत में 1 करोड़ से अधिक जनसंख्या वाले 3 नगर मुंबई, कोलकाता और दिल्ली हैं। भारत में सर्वाधिक नगरीकरण गोवा राज्य में हुआ है। एशियाई विकास बैंक की स्थापना सन 1966 ईस्वी में हुई। मुख्यालय मनीला। मसालों के विश्व व्यापार में भारत का हिस्सा 40% है। राष्ट्रीय आय की सामाजिक लेखांकन गणना विधि का विकास रिचर्ड स्टोन ने किया था। जब किसी वस्तु के वास्तविक मूल्य के बजाय मौद्रिक मूल्य से प्रतिक्रिया व्यक्त की जाती है तब उसे मुद्रा भ्रम कहा जाता है। केंद्रीय बैंक द्वारा अन्य व्यावसायिक बैंकों से ली जाने वाली ब्याज दर को बैंक दर कहा जाता है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में अनुकूलन संतुलन की स्थिति वाली मुद्रा जिसको प्राप्त करना कठिन होता है को कठोर मुद्रा कहा जाता है। साख मुद्रा को ऐच्छिक मुद्रा भी कहा जाता है। भारत में पाई जाने वाली बेरोजगारी की प्रमुख प्रकृति संरचनात्मक है। अर्थव्यवस्था की कीमतों का औसत स्तर सामान्य कीमत स्तर कहलाता है। आय में बदलाव के फलस्वरूप उपभोग में बदलाव उपभोग की सीमांत प्रवृत्ति कहलाता है। विदेशी मुद्रा के अनुसार देशी मुद्रा की कीमत विदेशी विनिमय की दर कहलाती है। किसी देश का आयात और निर्यात से संबंधित भुगतान शेष व्यापार शेष कहलाता है। कराधान जनता से ऋण तथा घाटे की वित्त व्यवस्था राजकोषीय नीति के 3 प्रमुख साधन हैं। प्रगतिशील कर व्यवस्था में आय बढ़ने के साथ करों की दर में भी वृद्धि होती है, जबकि प्रतिगामी कर व्यवस्था में आय बढ़ने के साथ कर की दरों में कमी होती है। रोजगार गारंटी योजना, जो अब NCMP प्रमुख घटक है, सर्वप्रथम 1972-73 में महाराष्ट्र सरकार ने शुरू की थी। इसमें संविधान में दिए गए काम के अधिकार को स्वीकार किया गया है। श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से तथा पीली क्रांति तेल और तिलहन उत्पादन से संबद्ध है। नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन से संबद्ध है। ऐसी वित्त व्यवस्था जिसमें सरकारी व्यय आय से अधिक हो तथा शेष घाटे को पूरा करने के लिए सामान्यतः मुद्रा छापे जाते हों, घाटे के वित्त व्यवस्था कहलाती है।
भारत में निवेश करने वाले अग्रणी देशों में अमेरिका, मॉरिशस तथा ब्रिटेन हैं। RBI ने 1000 रुपए का नोट 22 वर्षों के अंतराल के बाद 9 अक्टूबर 2000 को जारी किया। भारत पर्यटन विकास निगम की स्थापना एक सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम के रूप में 1 अक्टूबर 1966 को की गई थी। 2004-5 की स्थिति के अनुसार सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय वाला राज्य गोवा है। सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों में अपनिवेश का दौर 1991-92 से प्रारंभ हुआ। सार्वजनिक उपक्रमों में अपनिवेश से प्राप्त राजस्व के सुनिश्चित प्रयोग के लिए 1 अप्रैल 2005 को राष्ट्रीय निवेश निधि की स्थापना की गई थी। भारत में डीजल इंजन बनाने का पहला कारखाना 1932 में सतारन, महाराष्ट्र में खोला गया। वर्तमान में इन तीन उद्योगों को सार्वजनिक क्षेत्र के लिए आरक्षित रखा गया है। 1 परमाणु ऊर्जा, 2 रेल परिवहन और 3 परमाणु ऊर्जा की अनुसूची में निर्दिष्ट खनिज। 9 मई 2001 के मंत्रिमंडलीय निर्णय के अनुसार सरकार ने सुरक्षा उत्पादन के क्षेत्र में निजी क्षेत्र के प्रवेश की अनुमति प्रदान कर दी है, जिसके लिए कंपनी को रक्षा मंत्रालय से लाइसेंस लेना होता है। वर्तमान में इन 6 उद्योगों के अनिवार्य लाइसेंस की परिधि में रखा गया है। 1. अल्कोहल युक्त पेयों का आसवन और मद्यीकरण। 2. तंबाकू के सिगार और सिगरेट और तैयार तंबाकू के अन्य विकल्प। 3. इलेक्ट्रॉनिक, एरोस्पेस और रक्षा उपकरण के सभी प्रकार। 4. दिया सलाइयों सहित औद्योगिक विस्फोटक। 5. खतरनाक रसायन और 6. औषधि और फार्मास्यूटिकल। 1994 में संशोधित औषधि नीति के अनुसार।